हेलो फ्रेंड्स, एक्सरसाइज 2.4 से क्वेश्चन नंबर थ्री करेंगे। Factorise the following using appropriate identities. इनको आपको फैक्टराइज करना है और प्रॉपर आइडेंटिटी का यूज करके करना है। फर्स्ट पार्ट देखिए, nine x square plus six x y plus y square. अब यहाँ पे जो पहली टर्म है और लास्ट टर्म पे आप फोकस करोगे तो ये आपको स्क्वायर में दिखाई देंगी, तो इनको जो है ना हम होल स्क्वायर की फॉर्म में लिख लेते हैं। नाइन एक्स स्क्वायर को मैं लिख सकता हूं थ्री एक्स का होल स्क्वायर और वाई स्क्वायर को मैं लिख सकता हूं वाई का होल स्क्वायर। अब हमारे पास एक आइडेंटिटी होती है a plus b whole square, a का स्क्वायर प्लस में टू ए बी और प्लस में बी का स्क्वायर। यहाँ पे मैं पहले स्क्वायर वाली चीज़ों को देख रहा हूँ और फिर मैं देखता हूँ कि बीच में जो मेरी टर्म है ना वो प्लस की है या माइनस की है। तो यहाँ पे ये प्लस की टर्म लिखी हुई है, तो ये जो मेरा लिखा हुआ है ना क्वेश्चन, ये कुछ इस फॉर्म में लिखा हुआ है, थोड़ा आपको पहचान करनी है। अब बीच में मैं अगर इसका ट्वाइस करता हूँ, ये जो मेरे ए आए हैं और ये जो मेरा बी आया, इसका मैं ट्वाइस अगर करता हूँ तो ये सिक्स एक्स वाई आ जाएगा। देखिए कैसे, ट्वाइस ऑफ थ्री एक्स और यहाँ पे ये वाई है और ये प्लस हुआ। अब इसमें और इसमें कोई फर्क थोड़ी है, ये three x square nine x square ही होता है, वाई का स्क्वायर वाई स्क्वायर ही होता है, और twice of three x into y ये सिक्स एक्स वाई ही हो गया है। मेरा मेन पर्पस यहाँ पे ये होता है कि ये जो ए और बी होते हैं ना, इनको फाइंड करना होता है, और ये मेरे को निकलते हैं, मेरे को पता चलता है ये साइड में से। एक बार ए और बी पता चल गए तो फिर मैं यहाँ पे चाहे प्लस का टू हो चाहे ऐसे माइनस का टू हो, वहाँ पे जस्ट मेरे को वो कॉपी करने होते हैं ट्वाइस के पास में। अब ये मुझे पता चल गया कि ये इस तरह से लिखा जाता है, यानी इसके जो फैक्टर है ना वो ये है, इस फॉर्म को हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं। तो a plus b whole square की फॉर्म में अब इसको मैं लिख सकता हूँ, जहां पे a है मेरा यहाँ थ्री एक्स, जो पहला आया है ये a है, और b है यहाँ पे ये y। अब मैं इसे एक ब्रैकेट में इस तरह लिख सकता हूँ, थ्री एक्स में थ्री एक्स और ये प्लस वाई और ये इसका होल स्क्वायर लिखा हुआ है। अब स्क्वायर का मतलब हो गया दो बार, ये दो फैक्टर्स हैं तो मैं इन्हें अलग अलग करके भी लिख सकता हूँ फाइनल आंसर में, क्योंकि मुझे फैक्टर्स पता करने हैं ना, तो इसके दो फैक्टर्स हैं, उन दो को मैं ऐसे अलग अलग करके लिख सकता हूँ, three x plus y into में थ्री एक्स प्लस वाई, ये इसका आंसर हुआ। अब आते हैं सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। सेकंड क्वेश्चन में भी यहाँ पे तीन टर्म्स दे रखी हैं। इन तीन टर्म के अंदर यहाँ सबसे पहली टर्म और लास्ट की टर्म जो है ना, इन्हें मैं स्क्वायर होल स्क्वायर की फॉर्म में लिख सकता हूँ, यानी ये कुछ कुछ मेरा इसी तरह का बनने वाला है। तो मैं इन्हें पहले करता हूँ, फोर वाई स्क्वायर को मैं लिख सकता हूँ टू वाई का होल स्क्वायर, क्योंकि टू का स्क्वायर फोर हो गया, वाई का स्क्वायर वाई स्क्वायर हो गया। और वन को भी मैं स्क्वायर की फॉर्म में लिख सकता हूँ, वन को मैं वन का स्क्वायर ही लिख दूंगा क्योंकि वन का स्क्वायर भी वन ही होता है। तो ये अब बीच में यहाँ पे माइनस है, यानी यहाँ पे ये जो आइडेंटिटी है ना, ये a minus b whole square वाली है। अगर आप इसे ध्यान से देखोगे तो ये कुछ इस तरह से लिखा हुआ है, ए का square minus two A B और प्लस में बी का स्क्वायर। यहाँ पे ए और बी की मैंने पहचान कर ली है, ए यहाँ पे आ रहा है टू वाई और बी यहाँ पे आ रहा है ये वन, और माइनस का यहाँ पे लिखा हुआ है, इट मीन्स कि माइनस वाली प्रॉपर्टी लग रही है। तो बीच में बस मेरे को माइनस टू और ए और बी को साथ में प्रोडक्ट फॉर्म में लिख देना है, आंसर यही आएगा माइनस फोर वाई। ये माइनस, ये टू, ए की जगह पे टू वाई और बी की जगह पे वन और यहाँ पे ये प्लस। देख लो आप इसको मल्टीप्लाई करके टू टू ज़ार फोर वाई हो गया और ये माइनस भी है, तो ए और बी मेरे को पता चल गए। तो इसका जो आंसर होगा, इसकी जो फैक्टर्स होंगे वो ये होंगे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ए की जगह टू वाई है, ये माइनस हुआ, और बी की जगह पे ये वन है, इसका होल स्क्वायर। तो ये चीज इस फॉर्म से इस फॉर्म में आ जाएगी। अब ये स्क्वायर फॉर्म में लिखा हुआ है, मैं इसे दो अलग फैक्टर्स करके लिख सकता हूँ, two y minus one into में टू वाई माइनस वन, ये इसके दो फैक्टर्स हो गए हैं। अब आते हैं इसके थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन में लिखा हुआ है x square minus y square upon में हंड्रेड। अब ये दोनों टर्म स्क्वायर में लिखी हुई हैं। एक फॉर्मूला होता है हमारे पास जिसमें दो ही टर्म होती है और दोनों में स्क्वायर होता है, a square minus b square, ये बराबर होता है ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी। ये आइडेंटिटी मेरे को यहाँ लगती हुई दिख रही है क्योंकि ये जो लिखा हुआ है ये इस फॉर्म में लिखा हुआ है। अगर यहाँ से मैं ए पता कर लूँ और बी पता कर लूँ तो ऐसे दो ब्रैकेट बनेंगे, उनमें एक में ए प्लस बी लिखा जाएगा और दूसरे में मल्टीप्लाई में ए माइनस बी लिखा जाएगा। अब ए और बी मैं यहाँ से पता करता हूँ, ये एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है ना, मैं इसको लिखूंगा कि ये स्क्वायर है किसका, तो ये एक्स का ही तो स्क्वायर है, यानी ये मेरा ए हो गया, ये माइनस, ये वाई स्क्वायर अपॉन में हंड्रेड लिखा हुआ है, तो वाई स्क्वायर का तो वाई ही हो गया। अगर इसका मैं स्क्वायर रूट निकालता हूँ और हंड्रेड को मैं लिख सकता हूँ टेन का स्क्वायर, यानी y बाय टेन का होल स्क्वायर मैं करूँगा अगर, तो फिर मेरा यही आ जाएगा, y का स्क्वायर वाई स्क्वायर हो गया और टेन का स्क्वायर करेंगे तो हंड्रेड आ गया। तो यहाँ से मुझे a और b पता चल गई, a तो है x और b है यहाँ पे y बाय टेन। बस इसके ये दो फैक्टर्स होते हैं, यहाँ a और b की जगह मैं ये फिल कर दूंगा, मुझे दो फैक्टर पता चल जाएंगे। तो x प्लस में y बाय टेन और x माइनस में y बाय टेन, ये इसके दो फैक्टर्स हो गए हैं। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म।